ज्योतिष के जानकारों के अनुसार लगातार ग्रह नक्षत्रों की स्थिति में परिवर्तन होने की वजह से आकाश मंडल में कई शुभ योग और अशुभ योग का निर्माण होता है, जिसका सभी बारह राशियों पर कुछ न कुछ प्रभाव अवश्य पड़ता है। यदि ग्रह नक्षत्रों की दशा राशि में ठीक है तो इसकी वजह से जीवन में अच्छे नतीजे मिलते हैं, परंतु इनकी स्थिति ठीक ना होने के कारण बहुत सी विपरीत परिस्थितियों से गुजरना पड़ता है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। आपके लिए आने वाले दिन बहुत ही अच्छे साबित होंगे। कामकाज के सिलसिले में समय मजबूत रहेगा। समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आपकी आमदनी बनी रहेगी। व्यापार के सिलसिले में आप किसी लाभदायक यात्रा पर जा सकते हैं। प्रभावशाली लोगों से जान पहचान बढ़ेगी। प्यार के मामले में आपका समय अच्छा रहेगा। शीघ्र ही आपका प्रेम विवाह हो सकता है। प्रभावशाली लोगों से जान पहचान बढ़ेगी। प्यार के मामले में आप भाग्यशाली साबित होंगे। कार्यक्षेत्र में विस्तार संबंधित योजनाओं में सफलता मिल सकती है। अचानक कोई शुभ समाचार मिलने की संभावना बन रही है। बिगड़े हुए काम बनेंगे। दाम्पत्य जीवन में खुशियां बनी रहेगी। दोस्तों, आखिर कुंभ राशि वाले लोग भाग्यशाली कैसे साबित होंगे, साथ ही इन्हें कौन से कार्य में फायदा होने वाला है और इनकी जीवन शैली कैसे रहने वाली है, यह सभी बातें जो कि आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को अब भी लाइक करिए और बजरंग बली जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय बजरंग बली जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपका सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। कोई अच्छी जानकारी और अच्छी सूचना भी आपको मिल सकती है। कई तरह की जिम्मेदारियों का वाहन आपको करना होगा। आप किसी भी मुद्दे पर अधिक बातचीत कर सकते हैं या आपका स्वभाव अधिक बातूना हो सकता है, लेकिन इस चीज का आपको अवश्य ध्यान रखना होगा कि बातचीत के दौरान कोई गलतफहमी की स्थिति उत्पन्न ना हो। राजनीति से संबंधित कोई बहस किसी से हो सकती है। बच्चों की ओर से आपको खुशी मिलेगी। आपका अधिक धन खर्च हो सकता है। किए जाने वाले कामों से आपको भविष्य में फायदा होगा। दोस्तों, ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में अगर बात करें तो किसी भी काम में आत्मविश्वास की कमी आपके लिए हानिकारक हो सकती है। आप जो भी निर्णय लेंगे उन्हें आप अपने भविष्य में बदल सकते हैं। कोई भी बड़ा कदम उठाने से पहले अच्छी तरह से सोच समझ ले। आर्थिक मामलों के संबंध में आप अपने आप को उलझन में महसूस कर सकते हैं। हालांकि यह उलझन कुछ समय के लिए ही होगी। दूसरों की जरूरतों के प्रति लापरवाही आपकी कुछ लोगों से अनबन करवा सकती है। दोस्तों, धन राशिफल की बात करें तो सरकार और संबंधित एजेंसियां आपकी प्रबंधकीय क्षमता और नेतृत्व से प्रभावित है और जल्द ही आपको कोई अच्छा ऑफर मिल सकता है।
धन संबंधित पेशे वाले लोग काम करते समय सतर्क रहे। याद रखें, इस दुनिया का हर व्यक्ति आपको मदद नहीं करेगा, इसलिए अपना ध्यान स्वयं रखें। आपको पुराने दोस्त से मिलने का मौका मिलेगा, जिससे जीवन में नयापन आएगा। जिन लोगों के आप ज्यादा करीब है, उनसे संबंध आगे बढ़ाएं। देखभाल करना दोस्ती को जीवित रखने का सबसे पहला चरण है। जितना हो सके लोगों से बातचीत करें और खुद को अपडेट रखें। दोस्तों, करियर राशिफल की बात करें तो आपको इस बात का आश्चर्य होगा कि आपने काम की सही दिशा चुनी है या नहीं। ऑफिस में काम के बोझ के कारण आप अपने करियर को बदलने के बारे में सोचेंगे। आपको अपने सभी विकल्पों के बारे में सोच लेना चाहिए, इससे आपको फायदा ही फायदा होगा। उपलब्ध सभी विकल्पों के बारे में अंदर बाहर से जांच कर आपको अपने करियर के क्षेत्र को बढ़ाना होगा। दोस्तों, लव राशिफल की बात करें तो आप अभी सामाजिक सर्कल से कट ऑफ करके अकेले रहने के मूड में हैं। अगर किसी को दिल से चाहते हैं तो आगे बढ़कर अपने प्रेम का इजहार करें। उन्हें उपहार दे या सिर्फ एक गुलाब का फूल, वो आपसे प्रभावित होंगे। बच्चों के लिए समय संकट भरा है, ध्यान रखें। अपने पार्टनर को अपने प्यार और केयर का हर संभव तरीके से एहसास कराएं। एक दूसरे की देखभाल करना सफल मित्रता की चाबी है और प्यार का दूसरा नाम भी है। अपने दोस्तों और सोलमेट का पूरा ध्यान रखें, क्योंकि वो आपके जीवन की अहम कड़ी है। नए संबंधों के बनने का भी योग बन रहा है। दोस्तों, आखिर में स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आप खुद को और परिवार वालों को सुरक्षित खाना खिलाकर छोटी-छोटी बीमारियों को होने से रोकें। कोशिश करें कि भीड़ वाली जगहों से आप दूर ही रहे। दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं अपने घर में इस तरह रखे मोरपंख, चमकेगी आपकी किस्मत, घर में बनी रहेगी धन की बरकत। हिंदू धर्म में मोर पंख का बहुत महत्व माना गया है। मोर पंख को पूजनीय दृष्टि से देखा जाता है। मोर पंख भगवान श्री कृष्ण जी के मुकुट की शोभा बढ़ाता है। भगवान कृष्ण जी अपने माथे पर मोर पंख धारण किए होते हैं। इसके अलावा मंदिरों में भी देखा गया है कि पूजा करते समय मोर पंख के पंखों का इस्तेमाल किया जाता है। मोर पंख के पंख से भगवान को हवा की जाती है। मोर पंख का उपयोग कई बार नजर उतारने के लिए भी किया जाता है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने घर को सजाने के लिए मोर पंख का इस्तेमाल करते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार मोर पंख की सहायता से मनुष्य अपने घर का वास्तु दोष दूर कर सकता है। जी हाँ, अगर आप मोर पंख अपने घर में रखते हैं तो इससे ग्रह के दुष्प्रभाव से छुटकारा मिल सकता है। आज हम आपको मोर पंख का इस्तेमाल करके आप अपनी किस्मत कैसे चमका सकते हैं और अपने घर में किस प्रकार बरकत ला सकते हैं, इसके बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। तो चलिए जानते हैं आजकल के समय में ज्यादातर सभी लोगों को धन से संबंधित परेशानियों से गुजरना पड़ता है। इंसान दिन रात मेहनत करके ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाना चाहता है, परंतु सभी लोगों को कामयाबी नहीं मिल पाती है। यदि आपकी भी आर्थिक स्थिति कमजोर होती जा रही है, आप भी धन से संबंधित परेशानियों से गुजर रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आप अपने घर के दक्षिण पूर्व कोने में मोरपंख लगा दीजिए। परंतु आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि आप ऐसे स्थान पर मोरपंख लगाएं कि उसके ऊपर किसी की नजर ना पड़े। अगर आप यह उपाय करते हैं तो इससे शीघ्र ही घर में पैसों की बरकत होने लगेगी और आपका कमाया गया पैसा भी आपके पास टिकने लगेगा। अगला है, मोर पंख से जीवन की दिक्कतें होगी दूर। अगर आप अपने घर में मोर पंख रखते हैं तो इससे आपके घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। आपको अपने घर में मोर पंख इस तरह से लगाना होगा जहां सभी आने जाने वालों की नजर उस पर पड़ती रहे। मान्यता अनुसार इस उपाय को करने से घर की सभी प्रकार की नकारात्मक शक्तियां नष्ट हो जाती हैं। इतना ही नहीं बल्कि जीवन में आने वाली परेशानियों से भी छुटकारा मिलता है। अगला है, पति पत्नी के बीच बढ़ेगा प्रेम। यदि पति पत्नी के बीच किसी बात को लेकर हमेशा ही बहसबाजी होती रहती है तो ऐसी स्थिति में पति पत्नी अपने बेडरूम में मोर पंख का जोड़ा लगाए। इससे नकारात्मकता दूर होती है और वातावरण सकारात्मक बना रहता है। पति पत्नी के बीच इससे प्रेम भी बढ़ेगा। इस उपाय को करने से दोनों के बीच चल रहे झगड़े जो कि दूर होंगे। और आखिरी है, तिजोरी में मोर पंख रखना होता है शुभ। अगर आप अपनी तिजोरी में मोर पंख रखते हैं तो यह भी शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि तिजोरी या धन रखने के स्थान पर मोर पंख रखा जाए तो इससे धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहती है और व्यक्ति की आमदनी में 10 गुना बढ़ोतरी होती है। तो दोस्तों यह थे मोर पंख के कुछ फायदे। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।